शौर प्रतम्तो जैस्त्रीकृष्ट आज हम लोग एक कथा सुनेंगे कथा बड़े ही धार्मिक, मार्मिक तता अर्थ्यात्मिक है इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पर ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है तो चलिए कथा को सुनते हैं शेश जी कहते हैं द्विजिस्रेश्ट तदनंतर बदे हुए चमर्शे शुशोभित वह यग्य शम्मन्धि अश्व हजारों योध्याओं से सुरक्षित होकर भारत वर्ष के अंत में इस्थित हेमकूट परवत परग्या जो चारों ओर से दश हजार योजन लंबा चावड़ा है उसके सुन्दर शिखर सोने चादी आदिधातुओं के हैं वहां एक विशाल उद्धान है जो बहुत ही सुन्दर और भाति भाति के ब्रिक्षो से सुशो भित है घोडा उसमें प्रवेश कर गया वहां जाने पर उस अश्व के सम्मंध में शहसा एक आश्चर जनक घटना हुई उसे बतलाता हूँ शुनिये अकश्मात उसका सारा सरीर अकड़ गया वह हिरडुल नहीं पाता था मार्ग में खड़ा खड़ा वह हेम कूट परवत की भाति अविचल प्रतीत होने लगा अश्व के रक्षोने शत्रुहन के पाफ जाकर पुकार मचाई श्वामिन हम नहीं जानते घोडे को क्या हो गया अकश्मात उसका संपोर सरीर अस्तब्ध हो गया है इस बात पर विचार कर जो कुछ करना उचित जान पड़े कीजिये यह सुनकर राजा सत्रुहन को बड़ा विश्मे हुआ वे अपनी समस्त सैनिकों के साथ अश्व के निकट गए पुषकल ने अपनी बाह से पकड कर उचके दोनों चरडों को धरती शे उपर उठाने का प्रयात्न किया परन्त वे अपनी अस्थान से हिल भी न शके तब शत्रुघन ने शुमती शे पूछा मंत्रिवर घोड़ी को क्या हुआ है जो इसका सारा सरीर अकड गया अब यहां क्या उपाय करना चाहिए जिससे इसमें चलने की शक्ति आ जाए शुमती ने कहा श्वामिन किनी ऐशे रिशी मुनी की खोज करनी चाहिए जो शब बातों को जानने में पुशल हो मैं तो लोक में होने वाले प्रत्यक्ष बिशयों को ही जानता हूं परोच में मेरी गती नहीं है शेश जी कहते हैं सुमत की यह बात सुनकर धर्म के ज्याता शत्रुगन अपनी शेव को द्वारा रिशी की खोज कराई एक शेवक वहां से एक योजन दूर पुर्व दिशा की योर गया वहां उसे एक बहुत बड़ा आश्रम दिखाई दिया जहांके पशु और मनुश्य सभी परश पर बैरभाव से रहित थे गंगाजी में यश्नान करने की कारण उनके शमस्ते पाप दूर हो गये थे तथा वे शब के शब बड़े मनोहर दिखाई देते थे वह शाउनक मुने का मनोहर आश्रम था उसका पता लगाकर शेवक लाटाया और विश्मित होकर उसने राजा सत्रुधन से उस आश्रम का समाचार में वेधन किया शेवक की बात सुनकर अनिचरो शहित सत्रुधन को बड़ा सहर्श हुआ और वे हरुमान तथा पुष्कल आधि के साथ रिश्य के आश्रम पर गये वहाँ जाकर उन्होंने मुनि के पापहारी चरडों में शाष्टान प्रडाम किया बलवानों में स्रेष्ट राजा सत्रुधन को आया जान शाउनक मुनि ने अरग, पाद, आधि देख उनका श्वागत किया उनके दर्शन से मुनि को बड़ी प्रशन्यता हुई शत्रुधन जी शुक पूरवक बैठ कर जब विश्राम कर चुके तो मुनिश्वर ने पूछा राजन तुम किसलिये भ्रमड कर रहे हो तुमारी यह यात्रा तो बड़ी दूर की जान पड़ती है मुनि की यह बाद सुनकर राजा शत्रुधन का शरीर हर्श से पुल कि थोठा वे अपना परचे देते हुए गदगद वाणी में बोले महर्शे मेरा अश्व अकश्मात एक फूलों से शुशोवित उद्धान में चला गया उसके भीतर एक किनारे पर पहुचते ही ततकाल उसका सरीर अकड़ गया इसके कारण हम लोग अपार दुख की समुद्र में डूब रहे हैं आप नौका बन कर हमें बचाईए हमें या हमारे बड़े भागि थे जो दैवात आपका धर्शन हुआ घोडे की इस अवस्था का प्रधान कारण क्या है यह बताने के क्रिपा कीजिए शत्रुगन के इस प्रकार पूछने पर परम बुद्धिमान मुनि स्रेष्ट शाउनक ने थोड़ी देर तक ध्यान किया फिर एक ही छड़ने शारा रहस्य शमज में आ गया उनकी आखे आश्चर से खिलू उठी तथा वे दुख और शंसय में पड़े हुए राजा शत्रुगन से बोले राजन मैं अश्व के गात्र अस्तम्भ का कारण बताता हूं शुनों गावड देश के शुरम्य प्रदेश में कावेरी तक पर सात्विक नाम का एक ब्राम्भर बड़ी भारी तपश्या कर रहा था वह एक दिन जल पीता दूसरे दिन हवा पीकर रहता और तीसरे दिन कुछ भी नहीं खाता था इस प्रकार तीन तीन दिन का ब्रत लेकर वह शमय वितीत करता था उसका यह ब्रत चल ही रहा था की शब का विनाश करने वाले काल ने उसे अपने दाढ़ों में ले लिया उस महान ब्रत धारी तपश्यवी की इंब्रित्त हो गई तत पश्चात वह साथ्विक नाम का ब्राम्हळ शब प्रकार के रतनों से विभूशित तथा सब तरह के सोभा से संपन्न विवान पर बैठ कर मेर गिरी के सिखर पर गया वहां जम्भु नाम की नदी बहती थी जिशके किनारे तप और ध्यान में शनलगन रहने वारे रिशी महर्षी निवाश करते थे वह ब्राम्हर वहीं आनंद मगन होकर अपनी इच्छा के अनुशार अपसराओं के शाथ विहार करने लगा अभिमान और मद से उन्मत होकर उसने वहां रहने वाले रिशीयों के प्रतिकून वरताव किया इससे रुष्ट होकर उन रिशीयों ने शाप दिया जा तो राक्षस हो जा तेरा मुख विक्रित हो जा यह शाप शुन करने ब्राम्हर को बड़ा दुख हुआ और उसने उन विद्ध्वान एवन तपश्वी ब्राम्हरोशी कहा ब्राम्हर्शियों आप शब लोग दया दू है मुझ पर क्रिपा कीजिए तब उन्होंने उस पर अनुग्रह करती हुई कहा जिस समय तुम श्री राम चंद्रजी के अश्व को अपने बेग से अस्थब्ध कर दोगे उस समय तुम्हें स्री राम की कथा सुनने का आउशर मिलेगा उसके बाद इस भयंकर शाप से तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी मुनियों के कथना नुशा उसी ने यहां राक्षत होकर से रभुनात जी के अश्व को अस्तम्भित किया है अतह तुम्हें किर्टन के द्वारा घोडे को उसके चंगुल से छुलाओ मुनि का यह कथन सुनकर सत्र वीरो का दमन करने वाले सत्र वहन के मन में बड़ा अभिश्में हुआ वे शौनक से बोले कर्म की बात बड़ी गहन है जिससे शात्रिक नामधारी ब्रामःड अपने महान कर्म से श्वर्ग में पहुच कर भी पुनह रक्षस भाव को प्राप्त हो गया श्वामिन आप कर्मों के अनुषा जैसे कती होती है उसका वर्ण केजिए जिस कर्म के परड़ामशे जैसे नरक की प्राप्ती होती है उशे बताईए शाउनक ने कहा रग कुल स्रेष्ट तुम धन्ने हो जो तुम्हारी बुद्ध शरां ऐशी बातों को जानने और सुनने में लगी रहती है इश में शन्देह नहीं कि तुम इश बिशय को भली भाती जानते हो तो भी लोगों के हित के लिए मुझ से पूछ रहे हो महाराज कर्मों के श्वरूप बिचित्र हैं तथा उनकी गती भी नाना प्रकार की हैं मैं उसका वर्ण करता हूं सुनों इस विशय का अस्रमण करने से मनुष्यू को मोच की प्राप्ती हो सकती है जो दुष्ट बुद्धी वाला पुरुष पराय धन पराई संतान और पराई इस्त्री को भोग बुद्धी से बलात अपनी अधिकार में कर लेता है उसको महामली यमदू काल पास में बाद कर तामिश्त्र नामक नरक में गिराते हैं और जब तक एक हजार वर्ष पूरे नहीं हो जाते तब तक उशी में रखते हैं यमराज के प्रचंड दूत वहां उस पापी को खूब पीटते हैं इस प्रकार पाप भोग के द्वारा भली भाती क्लेश उठाकर अंत में वह शूवर की योनि में जन्म लेता है और उसमी भी महान दुख भोगने की पस्चात वह फिर मनुष्य की योनि में जाता है परन्त वहां भी अपने पुर्व जन्म के कलंक कोशुचित करने वाला कोई रोग आदिका चिन धारण किये रहता है जो केवन दूसरे प्राण्यों से द्रोह करके ही अपने कुटुम्ब का पोफड़ करता है वह पाप परायड पुरुश अंधता मिस्र नरक में पड़ता है जो लोग यहां दूसरे प्राण्यों का बद करते हैं वे रावरप नरक में गिराये जाते हैं तथा रूरु नामक पच्छी रोश में भरकर उनका सरी नोचती हैं जो अपने पेट के लिए दूसरे जीओं का बद करता है उसे यमराज की आज्याशे महा रव रव नामक नगर में नरक में डाला जाता है जो पापी अपने पिता और ब्राम्वड से द्वेश करता है वह महान दुख में काल शुत्र नरक में जिसका विस्तार दस सजार योजन है पड़ता है जो गउओं से द्रोह करता है उसे यमराज के किंकर नरक में डाल कर पकाते हैं वह भी थोड़े समय तक नहीं है गउओं की शरीर में जितने रुए होती हैं उतने ही हजार वर्षुत्त जो इस पृत्वी का राजा होकर दंडन देने योग्य पुर्षो को दंड देता है तथा लोभवश अन्याय पुर्वक ब्रामभडो को भी सारीरिक दंड देता है उसे शूवर के समान मुह वाले दुष्ट यमदूत पीडा देते हैं तत पस्चात वह शेश पापों से छुटकारा पाने के लिए दुष्ट योनियों में चन्म ग्रहन करता है जो मनुष मोह वश ब्रामभडो तथा गउओं के थोड़े से भी द्रव्य धन अथवा जीविका को लेते या लूटते हैं वे परलोक में जाने पर अंधकूप नामक नरक में गिराये जाते हैं वहा उनको महान कष्ट भोगना पड़ता हैं जो जीव के लिए आतूर हो लोलूपतावस स्वयम ही मधुर अन्न लेकर खा जाता हैं देवताओं तथा सुहिर्दय को नहीं देता वह निश्चे ही क्रीमी भोजन नामक नरक में पड़ता हैं जो मनुष्य सुवर्ण आदिका अपहरण अथवा ब्राम्हण के धन की चोरी करता हैं वह अत्यंत दुख दायक शंदेह नामक नरक में गिरता हैं जो मूढ बुद्धिवाला पुरुष केवन अपने शरीर का पोशड करता हैं दूसरे को नहीं जानता वह तपाये हुए तेल से पुर्ण अत्यंत भयंकर कुम्भी पाक नरक में डाला जाता है जो पुरुष मोहवश अगम्या इस्त्री को भार्या बुद्धिशे भोगना चाहता है उसे यमराज के दूर उसी इस्त्र की लोह मै तपायी हुई प्रतिमा के साथ आलिंगन करवाते हैं जो अपने बल से उन्मत होकर बल पुर्वक बेद की मर्यादा का लोप करते हैं वे वय तरड़ी नदी में डूब कर मांस और रक्त भोजन करते हैं जो द्विज होकर शुद्र की इस्त्री को अपनी भार्या बना कर उसकी साथ ग्रिहस्ती चलाता है वह निश्चे ही पुयोद नामक नरक में गिरता है वहां उसे बहुत दुख भोगना पड़ता है जो धूर्ट लोगों को धोख्वि में डालने के लिए दंबकास रह लेते हैं वे मूढ वैसस नामक नरक में डाले जाते हैं और वहां उन पर यमराज की मार पड़ती है जो मूढ शवरडा समान गोत्रवाली इस्त्री की योनि में वेर्य पात करते हैं उन्हें वेर्य की नहर में डाला जाता है और वे वेदे पीकर ही रहते हैं जो लोग चोर आग लगाने वाले दुष्ट जहर देने वाले और गाउं को लूटने वाले हैं वे महापात की जीव शर्मेयादन नरक में गिराये जाते हैं जो पाप राशिका संचय करने वाला पुरुस जूठी गवाही देता या बल पुर्वक दूसरों का धन्चीन लेता है वह पापी अविची नामक नरक में नीची सिर करके डाल दिया जाता है उसमें महान दुख भोबने की पस्चात वह पुना अत्यन्त पाप में योनि में जन्म लेता है जो मूढ सुरा पान करता है उसे धर्मराज के दूद गरम गरम लोहे का रश इलाते हैं जो अपनी विद्दा और आचार के घमंड में आकर गुर्जनों का अनादर करता है वह मनुष मृत्तु के पस्चात छार नरक में नीची मुह करके गिराया जाता है जो लोग धर्म से बहिस्कृत होकर विश्वाज घात करते हैं उन्हें अत्यन्त यातना पोड सूल प्रोत नरक में डाला जाता है जो चुगली करके सब लोगों को अपने वचन से उद्वेग डाला करता है वह दंद सुक नामक नरक में पढ़कर दंद सुको शरपूद वारा डसा जाता है राजन इस प्रकार पापियों के लिए अनेको नरक है पाप करके वे उन्हीं में जाते और अत्यन्त भयंकर यातना भोगती है जिनोंने सी राम चन्दर जी की कथा नहीं सुनी है तथा दूसरों कावकार नहीं किया उनको नरक के भीतर सब तरह के दुख भोगने पढ़ते हैं इस लोक में भी जिसको अधिक सुक प्राप्त है उसके लिए वह शर कहलाता है तथा जो रोगी और दुखी है वे नरक में ही है दानपूर में लगे रहने तिर्थ आदिका सेवन करने सी रभुनात जी का लेलाओं को सुनने अथवा तपश्या करने से पापों का नास होता है हर किर्तन रूपी नदी ही मनुष्य के लिए सब उपायोसी स्रेष्ट हैं वह पापियों के शारे पाप पंक को धोडालती है इस विशय में कोई अन्यथा विचार करने की और शक्ता नहीं है जो भगवान का अपमान करता है उसे गंगा भी नहीं पवित्र करती पवित्र शे पवित्र तिर्थ भी उसे पावन बनाने की शक्ती नहीं रखते जो ज्यानहीन होने की कारण भगवान के लीला किर्तन का उपहाश करता है उसको कल्प के अन्त भी नरक से छुटकारा नहीं मिलता राजन अब तुम जाओ और घोडे को शंकट से छुडाने के लिए शेव को शहित भगवान का चरित्र शुनाओ जिससे अश्व में उन्ह चलने फेरने की शक्ती आजाए शेश जी कहते हैं शाउनक जी की उपरिक्त बात सुनकर सत्रुगन को बड़ी प्रशन्यता हुई वे मुनी को प्रणाम कर और परिक्रमा करके शेव को शहित चलेंगे वहाँ जाकर हर्मान जी ने घोडे के पास से रगुनात जी के चरित्र का वरडन किया जो बड़ी शे बड़ी दुर्गती का नाश करने वाला है अंत में उन्होंने कहा देव आप स्री राम चंद्र जी के किर्तन के पोड़े शे अपने विवान पर शवार होईए और श्विक्छान उशार अपने लोक में विच्रन केजिए इस कुद्सित योनिशे अब आपका छुटकारा हो जार यह वाँ की शुनकर देवता ने कहा राजन मैं सी राम चंद्र जी का किर्तन सुनने से पवित्र हो गया महामते अब मैं अपने लोक को जा रहा हूँ आप मुझे आज्या दीजिए यह कहगर देवता विवान पर बैठे हुए श्वर्ग चले गए उस शमे यह द्रिश्य देख कर शत्रुहन और उनके शिवकों को बड़ा बिश्मे हुआ तदनंतर वह अश्व गात्र अस्तम से मुक्त होकर पक्षियों से भरे हुए उस उद्दान में शव और भ्रमड करने लगा तो आज के लिए इतना है फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए जायस रिक्रिश्ट जायस रिक्रिश्ट